नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं आप अपना YouTube channel remake edupath. आपके सामने स्क्रीन पर एक पिक्चर लगी हुई है। पिक्चर यूं कहें कि एक कुछ फिल करने के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन दिख रहे हैं। मैंने ये इन्फॉर्मेशन क्यों लगाई है, इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई, और ये जो इन्फॉर्मेशन है और ये एक फॉर्मेट है और ये फॉर्मेट जो है एक sakshamta pariksha की है। तो मैं इसी को पर्टिकुलर इसी एरिया को क्यों लेके आया, इसका कारण यह है कि बहुत सारे शिक्षकों का कन्फ्यूजन है कि सर मैं 1 से 5 में शिक्षक था, क्या मैं 6 to 8 में फॉर्म भर सकता हूँ? सर मेरा स्कूल प्रखंड स्तर का है, यानी 6 to 8 यानी मिडिल स्कूल है, तो मैं प्रखंड शिक्षक हूँ, तो क्या मैं मिडिल स्कूल का फॉर्म भर सकता हूँ क्या? इसी चीज़ के लिए ये वीडियो बनाया मैंने, क्लेरिफिकेशन के लिए कि भाई ये कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि क्या है क्यों है। 1 से 5 के शिक्षक क्या 6 to 8 का sakshamta pariksha दे सकते हैं? क्या 6 to 8 का परीक्षा जो शिक्षक है वो 9 10th का दे सकता है, 11 12th का दे सकता है? क्यों? क्योंकि मान लीजिए कि बहुत सारे ऐसे विद्यालय जो पहले आपको प्राथमिक थे वो अपग्रेड होके प्रारंभिक हुए। प्रारंभिक का मतलब हो गया वो क्या हो गए, UMS यानी अपग्रेडेड मिडिल स्कूल, यानी अपग्रेड हुए। वही विद्यालय, उसी विद्यालय में कार्य करने वाले लोग पंचायत स्तर पर बहाल हुए थे। अब जब विद्यालय अपग्रेड हुआ, वो विद्यालय प्रारंभिक स्तर का विद्यालय हो गया, यानी 1 से 8 तक का विद्यालय हो गया, और वो शिक्षक अब प्रखंड शिक्षक के रूप में कन्वर्ट हो गए। तो क्या वो सारे के सारे 1 to 5 वाले शिक्षक कि अब वो 1 to 8 के शिक्षक हो गए क्या? यानी 1 to 5 के शिक्षक जो हैं वो 1 to 8 के शिक्षक हो गए क्या? यानी वो 6 to 8 में के लिए लायबल हो गए क्या? यही कन्फ्यूजन है जिससे दिक्कत हो रही है। तो आइए इन सब चीज़ों को पहले हम लोग देखते हैं और जानते हैं कि क्या हमें करना है, और इसको जान लेना जरूरी है। सबसे पहले यह जानिए कि यह जो परीक्षा है जिसका नाम sakshamta pariksha है, ये एक कॉम्पिटेंसी टेस्ट है, ठीक है। ये आपकी कैपेबिलिटी चेक की जा रही है कि आप जिस संवर्ग में पढ़ा रहे हैं उस संवर्ग में पढ़ाने के लिए कैपेबल है कि नहीं। तो आपको आपका जो संवर्ग है इसी से सक्षमता बना के आपका क्षेत्र बढ़ाया जा रहा है और कुछ सुविधाएं दी जा रही है, ठीक है। यह ध्यान देने की बात है कि यह प्रमोशन का एग्ज़ाम नहीं है, यह आपके क्षमता को, आपकी दक्षता को चेक करने के लिए परीक्षा है। आपको इस परीक्षा के माध्यम से प्रमाणित करना है और जिसके माध्यम से सरकार ये जान जाएगी कि हाँ, ये जिस संवर्ग में पढ़ा रहे हैं उसके लिए ये कॉम्पिटेंट हैं, तो इनको इनकी सुविधाएं बढ़ा दी जाए, बस यही है। तो पहले यह जानिए कि है क्या। अब देखिए 1 to 5 के टीचर हैं, 6 to 8 के टीचर हैं, 9 10th के टीचर हैं, 11 12th के टीचर हैं, फिजिकल टीचर हैं, लाइब्रेरियन है, लाइब्रेरियन 11 12th के भी हैं। अब देखिए 1 to 5 वाले कह रहे हैं कि क्या मैं 6 to 8 के भर सकता हूँ। बहुत सारे 1 to 5 के लोग कह रहे हैं क्या मैं 9 10th में भर सकता हूँ, क्योंकि उनके पास उसकी एलिजिबिलिटीज़ है, यानी वो BEd हैं, वो उस सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं, उस सब्जेक्ट में अगर 11 12th में वो भरने के लिए कह रहे हैं तो कह रहे हैं मैं PG हूँ पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, और टीचर है किसके, 1 to 5 के।
उसी तरह कोई 6 to 8 का टीचर है तो कह रहा है कि क्या मैं भर सकता हूँ, क्योंकि मैं जिस स्कूल में हूँ तो हाई स्कूल है, अब मैं टीचर हूँ 6 to 8 का, तो मेरा स्कूल तो हाई स्कूल हो गया है, तो मैं तो हाई स्कूल का टीचर हो गया हूँ। तो पहले इस चीज़ को जानना जरूरी है और यह जानना जरूरी है कि पंचायत स्तर क्या है, प्रखंड शिक्षक क्या है, जिला परिषद शिक्षक क्या है, नगर निगम, नगर परिषद, ये सब इस प्रकार के नगर पंचायत के शिक्षक क्या है। तो आइए इन्हीं सब चीज़ को जानने के लिए और क्लियरिफिकेशन के लिए मैं चीज़ों को आपका बताता हूँ। आइए चलिए, अब सबसे पहले एक चीज़ जानना जरूरी है। आइए देखते हैं, हम सबको पता है कि शिक्षकों की बहाली 1 से 5 में हुई, 6 to 8 में हुई, 9 10th में हुई और 11 12th में हुई, ठीक है। इन लोगों का जो बहाली है ये आपको जिला परिषद लेवल का हुआ, ठीक है। अब इसको यहाँ थोड़ा सा रख के हम साइड रखते हैं। अब आते हैं मेन कंफ्यूजन यहाँ है। अब जो 1 to 5 के जो टीचर हैं ये बहाल हो गए आपको पंचायत, नगर, नगर पंचायत, उसके बाद ये बहाल हो गए प्रखंड स्तर पर, ठीक है। अब ये कंफ्यूजन बना कहाँ? ये बना इस जगह कि जो 1 to 5 के जो टीचर हैं ये पहले बहाल हुए थे, मान लिया जाए 2013 से पहले जो लोग भी बहाल हुए थे वो सब के सब पंचायत टीचर बहाल हुए थे। और वो लोग किस में बहाल हुए थे? बेसिक ग्रेड में बहाल हुए थे, बेसिक ग्रेड में बहाल हुए थे। और 2013 यानी टेट के पहले सब लोग बेसिक ग्रेड में बहाल हुए थे। उसके बाद 2013 के बाद कंसेप्ट I 6 to 8 का, 9 10th का और 11 12th का, ठीक है। अब देखिए, अब सारा कहानी यही है। अब लेके चलते हैं हम लोग 1 to 5 वाले मामले को 2013 से पहले की। अब देखिए 2013 से पहले जो 1 to 5 के जो टीचर बहाल थे वो लोग जिस विद्यालय में बहाल थे वो पंचायत स्तर का विद्यालय था और वो एज ए पंचायत टीचर ही बहाल हुए थे। उनकी नियोजन इकाई पंचायत ही थी, उनकी नियोजन इकाई जो थी वो क्या थी, वो पंचायत ही थी। लेकिन जब वो बहाल हुए और कालांतर में वो विद्यालय क्या हुआ, जिस विद्यालय में थे वो कालांतर में क्या हो गया, अपग्रेड हो गया। तो ये जो पंचायत शिक्षक थे ये कन्वर्ट होके क्या बन गए, ये कन्वर्ट होके हो गए प्रखंड शिक्षक। प्रखंड शिक्षक कौन, 1 to 5। अब यहाँ यह जानना जरूरी है कि ये 1 to 5 वाले टीचर क्या हो गए, प्रखंड शिक्षक बन गए। तो अब ये 1 to 5 वालों को ये दिमाग में एक तरह के कंफ्यूजन है कि हम जो शिक्षक हो गए, हम शिक्षक हो गए आपको 6 to 8 के, चूंकि यूएमएस जो है 1 से 8 तक के लिए होता है। यूएमएस किसके लिए होता है, 1 से 8 के लिए, 1 से 8 के लिए होता है। तो ये 1 to 5 वाले कहते हैं कि अब तो हम प्रखंड शिक्षक हो गए, अब तो हम 1 से 8 तक के टीचर हो गए। बहुत लोगों को ये क्लियर नहीं है कि पंचायत और प्रखंड में अंतर क्या है। आइए इस अंतर को देखते हैं। अब देखिए, पंचायत और प्रखंड साहब यह दायरा है आपका कार्य क्षेत्र, या आपका कार्य क्षेत्र है, यानी कार्य करने का दायरा है, करने का दायरा है, न कि न कि पद है, न कि पद है। क्लियर है? यह पद नहीं है, यह पद नहीं है, ये पद नहीं है, यह कार्य क्षेत्र है, कार्य करने का दायरा है प्रखंड। यदि आप 1 to 5 के टीचर हैं, अगर आप प्रखंड टीचर हैं तो साहब आप बेसिक ग्रेड में ही हैं, बेसिक ग्रेड में ही है। और 6 to 8 के जो टीचर हैं ये आपको ग्रेजुएट ग्रेड के टीचर हैं, ये 6 to 8 के हैं। क्लियर है? 9 10 वाले लोग जो हैं वो 9 10 के लिए टीचर हैं। उनके 1 to 5 वाले के विद्यालय के आपको अपग्रेड हो जाके, या तो यानी 1 to 5 वाला विद्यालय अपग्रेड होके UHS हो गया, चाहे भले वो +2 हो गया, लेकिन साहब आप जो 1 to 5 में बहाल हैं, आप तो 1 to 5 के ही टीचर हैं ना, आप 1 to 5 के ही टीचर हैं ना। अब यहाँ देखिए, एक होता है मे और एक होता है के। अब देखिए high school, HIGH, high school, high school में टीचर और हाई स्कूल के टीचर में अंतर है। फिर से देखते हैं, मे और के, मे टीचर और के टीचर। यानी मान लीजिए कोई मिडिल स्कूल का है, मिडिल स्कूल का टीचर है, और तो वो कहता क्या है कि मैं मिडिल स्कूल में टीचर हूँ और मिडिल स्कूल के टीचर हैं, यानी इसमें पढ़ा रहे हैं, जरूरी नहीं है कि आप मिडिल स्कूल के टीचर हैं, हो सकता है 1 to 5 के टीचर और मिडिल स्कूल के टीचर हैं, यानी आप 6 to 8 के टीचर हैं। तो यही है, उस विद्यालय में है लेकिन उस विद्यालय के टीचर नहीं है, यानी उस सेक्शन के टीचर नहीं, मिडिल स्कूल के टीचर नहीं है, यह ध्यान रखिए। तो यह जो sakshamta pariksha है, ये जो sakshamta pariksha जो ली जा रही है, यह जो है आपके प्रमोशन के लिए नहीं है, आपकी कॉम्पिटेंसी टेस्ट है। तो ध्यान रखिए, आप किसी भी स्तर पे बहाल हो, आपका विद्यालय किसी भी स्तर पे अपग्रेड हो गया हो, यदि आप 1 to 5 के शिक्षक बहाल हुए हैं, जिस कोटि में, आपको ध्यान क्या रखना है, कोटि, जिस कोटि में बहाल हैं आपको सक्षमता आपको उसी कोटि की देनी है, आपको सक्षमता उसी कोटि की देनी है, वहीं पे प्रमाणित करना है कि मुझे जिसमें बहाल किया गया था मैं वहाँ सक्षम हूँ। तो यह भ्रम में मत रहिए, आपका विद्यालय भले कॉलेज क्यों नहीं हो जाए, आप जिसमें हैं वहीं रहेंगे, टीचर वहीं न हैं, आप 1 to 5 के लिए ही लाइबल हैं। तो ध्यान रखिए, आप मिडिल स्कूल में टीचर हैं अगर 1 to 5 के हैं, मिडिल स्कूल के टीचर नहीं हैं। तो यदि आप 1 to 5 के टीचर हैं तो आप 1 to 5 में ही sakshamta pariksha भरेंगे। क्लियर है? यदि आप 6 to 8 में बहाल हुए हैं तो 6 to 8 में भरेंगे, 9 to 10 में बहाल हुए हैं तो 9 to 10 में 11th 12th में बहाल हुए हैं 11th 12th में ही भरेंगे। क्लियर? आपके विद्यालय के होने, अपग्रेड होने से इसका कोई लेना देना नहीं है। और पंचायत और प्रखंड के शिक्षक होने से इसके आपका जो कोटि है, शिक्षण का कोटि है, वो नहीं बदलेगा पंचायत या प्रखंड। यह सिर्फ और सिर्फ एक दायरा है, यह दायरा है, आपका कोटि नहीं है। आप पंचायत के हों चाहे प्रखंड शिक्षक हों, आप क्या हैं, आप एक सामान्य कोटि के बेसिक ग्रेड के टीचर हैं, बेसिक ग्रेड के टीचर हैं 1 to 5 वाले। 2013 में जो लोग बहाल हुए उसमें कुछ लोग पंचायत स्तर पे बहाल हुए, कुछ लोग प्रखंड स्तर पे बहाल हुए, कुछ लोग नगर में बहाल हुए, लेकिन हैं तो टीचर 1 to 5 के ही ना। बहुत सारे ऐसे 1 to 5 के टीचर हैं जो क्या हो गए, 1 to 5 के टीचर जो बहाल हुए 2013 के बाद, टेट के बाद, वो कुछ पंचायत पर हुए, कुछ आपको प्रखंड पे हो गए, प्रखंड पे हुए, और कुछ क्या हुए, नगर स्तर पे हुए। हुए तो 1 to 5 में है ना। तो यहाँ ध्यान रखिए और क्लियर आपका कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि आप क्या करें। तो आप अगर 1 to 5 में हैं तो आप 1 to 5 की ही परीक्षा देंगे। आपका यहाँ प्रमोशन के लिए नहीं हो रहा है, आप नई नौकरी नहीं ज्वाइन करने जा रहे हैं, आपकी कॉम्पिटेंसी टेस्ट होती है। समझिए कि आपका वार्षिक परीक्षा है ये। तो मान लीजिए ये पहला क्लास में पढ़ रहे हैं तो वार्षिक परीक्षा देने जाइएगा तो दूसरे क्लास का परीक्षा थोड़ी दीजिएगा। पढ़ रहे हैं 1 to 5 में प्राथमिक में, तो हाई स्कूल का परीक्षा कैसे दीजिएगा, मिडिल स्कूल का कैसे परीक्षा दीजिएगा? जिस क्लास में पढ़ रहे हैं ना उसी क्लास में ना परीक्षा दीजिएगा। तो वही है, जिस क्लास के टीचर हैं उसी क्लास का ना परीक्षा दीजिएगा। तो 1 to 5 वाले लोग 1 to 5 की परीक्षा देंगे, 6 to 8 वाले 6 to 8 की परीक्षा देंगे, 9 10th वाले 9 10th की देंगे और 11 12th वाले 11 12th के देंगे। क्लियर है? और जिसमें जो लाइब्रेरियन है वो लाइब्रेरी वाले सेक्शन में देंगे। अगर जिस ग्रेड में है शारीरिक शिक्षक 6 to 8 वाले ग्रेड में मिडिल स्कूल में गए थे वो उस सेक्शन में अपने ग्रेड में, जो जिस ग्रेड में कोटि में बहाल हुआ है उसी में परीक्षा देंगे। क्लियर कट कंफ्यूजन कोई नहीं होना चाहिए। यह आपके प्रमोशन का नहीं है। सीधा सा बात समझिए कि आपका एक वार्षिक परीक्षा है। आप पहला क्लास में पढ़ रहे हैं तो पहले क्लास का परीक्षा दीजिएगा, आप 8वां क्लास में पढ़ रहे हैं तो 8वें क्लास का परीक्षा दीजिएगा, लेकिन 8वें में पढ़ रहे हैं और जाके इंटर का परीक्षा दें। यही है कुल मिला के बात। आशा है आपकी कंफ्यूजन दूर हुई होगी। किसी भी तरीके की किसी भी विश्लेषण को नहीं जानिए, एकदम सीधा सा दिमाग में फंडा रखना है कि भैया जो ना क्लास में पढ़ता नहीं वही क्लास में परीक्षा दे ना, ठीक बा। चलिए, आशा है आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा और आपको आसानी होगी। कहीं भी कोई अगर कंफ्यूजन है फॉर्म भरने में आप जरूर कमेंट बॉक्स में दें और लाइक जरूर करें यदि आपको पसंद आता है तो। बहुत सारे लोग वीडियो देख रहे हैं, लाइक नहीं करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, हज़ारों में लोग देखते हैं, अरे एक एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो बहुत सारी चीज़ें आप मेरी हेल्प हो जाएगी, मुझे उससे एनर्जी मिलेगी और ताकत से और अध्ययन से आप लोगों के लिए नई नई चीज़ें लेके आता रहूँगा। धन्यवाद, जय हिंद, thank you so much.